पे हम पढ़ेंगे Processing fibres into wool. तो हम यहाँ पे वूल को कैसे तैयार करते हैं हम सबसे पहले जानेंगे। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो हमारा क्या था यहाँ पे, Shearing. Shearing क्या होती है पढ़ लेते हैं। The process of removing hair from the body of a sheep in the form of fleece is called shearing. Fleece यहाँ पे हेयर की बात हो रही है, इसमें बोला गया है जो शिप की बॉडी से हम हेयर रिमूव करते हैं by trimmer by other methods, तो उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, Shearing बोलते हैं। मतलब कुल मिला के शिप के यहाँ पे बाल निकालने को क्या बोलते हैं, Shearing बोलते हैं। अगर यहाँ पे इसके बाल निकालते हैं तो उसको बिल्कुल भी हर्ट नहीं होता है, क्योंकि वो डेड सेल्स के बने होते हैं। जैसे कि हमारे हेयर बार्बर के पास हम जाते हैं कटवाने तो हमें दर्द नहीं होता, सेम उनको भी नहीं होता, क्योंकि जो हमारे हेयर उन, उन, उनके हेयर हैं वो डेड सेल्स के बने होते हैं। सेकेंड जो स्टेप है वो है हमारा Scouring. Scouring क्या होता है देख लेते हैं। The process of washing the fleece that removes dust, dirt, dried sweat and grease is called scouring. तो Scouring जो हमारा सेकंड स्टेप है ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो बाल्स होते हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी गंदे होते हैं शिप के, क्योंकि वो काफ़ी इधर उधर घूमते हैं, जिसमें क्या होता है डस्ट लगी होती है, उसमें पसीने होते हैं, और ये सब रिमूव करने के लिए हमें कौन सी प्रोसेस करनी पड़ती है, Scouring, जिसमें हम क्या करते हैं उन बालों को धोते हैं, डिटर्जेंट से धोते हैं और अलग अलग तरह के जो केमिकल्स होते हैं उनसे धो के इनको साफ़ करते हैं। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पे थर्ड स्टेप की तरफ। स्टेप हमारा यहाँ पे क्या है, Sorting. तो देखते हैं Sorting होती क्या है। The process of separating the fleece of a sheep into sections according to the quality of woollen fibres such as fine, coarse, long, short etcetera is called sorting. तो यहाँ पे Sorting होती क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ। Sorting ये होती है जैसे कि कोई कोई फाइबर्स अच्छी क्वालिटी के होते हैं, कोई कोई थोड़े लो क्वालिटी के होते हैं, तो उनको क्या करना होता है, अलग करना होता है। कुछ फाइबर्स यहाँ पे लंबे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, तो वहाँ पे भी उनको क्या करना होता है, अलग करना होता है। तो इस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, Sorting बोलते हैं। और पहली बात, कुछ के यहाँ पे कलर्स भी डिफरेंट होते हैं, तो जो कलर्स डिफरेंट होते हैं वो भी वहाँ पे उनको क्या करना होता है, सेपरेट करना पड़ता है। अब यहाँ पे हमारा जो फोर्थ स्टेप है वो है हमारा Dyeing. Dyeing मतलब होता है किसी चीज़ पे कलर चढ़ाना या डाई करना। जैसे हम बालों को डाई करते हैं तो कलर करना होता है, सेम यहाँ पे भी इसका मतलब Dyeing का मतलब कलर चढ़ाना होता है। The natural fleece और hair of sheep is white, brown और ब्लैक इन कलर। जो नेचुरल sheep के जो बॉडी हेयर होते हैं वो कौन से कलर में होते हैं, वाइट, ब्राउन और ब्लैक कलर में होते हैं। The white woollen fibres obtain by sorting can be dyed in different colour. और जो वाइट कलर होते हैं वो हम किसी भी कलर में उसको चेंज कर सकते हैं। तो वाइट कलर में सबसे ज़्यादा हमारी क्या होती है, Dyeing होती है, या नॉर्मली कह सकते हैं कि वाइट कलर में ही हमारी जो होती है डाई होती है, उसको हम कोई से भी कलर में चेंज कर सकते हैं अपने अनुसार। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने फिफ्थ, फिफ्थ स्टेप की तरफ। फिफ्थ स्टेप है हमारा Combing. Combing मतलब एक तरह से होता है बाल को काटना। जैसे कि हम घर पे बाल काटते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, Combing बोलते हैं। बट यहाँ पे Combing क्या है पढ़ लेते हैं।
Combing is a method to prepare woollen fibres for spinning the yarn. This is done by using combs having metal teeth. तो यहाँ पे भी क्या होती है, एक तरह से Combing होती है, मतलब एक क्या होती है मेटल टीथ की यहाँ पे क्या होती है कंघी होती है, जिसको हम यहाँ पे कॉम्ब बोलते हैं इंग्लिश में। तो मेटल टीथ की जो कॉम्ब होती है वो क्या करती है, इसको इसको सुलझाती है बालों को, क्योंकि सारे उलझे हुए बाल होते हैं, इसको Spinning करके यहाँ पे क्या करती है उसको सुलझाती है। तो उस प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोलते हैं हम, Combing बोलते हैं। अब यहाँ पे हमारा लास्ट स्टेप है क्या है, Spinning. जब यहाँ पे सारी प्रोसेस हो जाती है, Combing मतलब बाल जहाँ पे जितने भी इसके जो वूल है यहाँ पे सुलझ जाते हैं, तो सिक्स स्टेप पे Spinning होती है। Spinning मतलब होता है इसको लपेटना, एक जगह से गुच्छा बनाना। The long woollen fibres are twisted into thick yarn called wool. तो यहाँ पे क्या करते हैं, उसको ऊन में बुनने के लिए यहाँ पे ट्विस्टेड करते हैं, एक जगह उसको अच्छे से गोल गोल करके इकट्ठा करते हैं। The short woollen fibres are spun into fine yarn and then woven on a loom to make woollen cloth. जो छोटे होते हैं, जो छोटे वुलन fibres होते हैं, वो क्या करते हैं, उनको यहाँ पे शॉल बनाने के लिए दे दिया जाता है या अलग वुलन क्लॉथ बनाने के लिए दे दिया जाता है। बट जो यहाँ पे लॉन्ग होते हैं उनको यहाँ पे क्या करते हैं, लपेट लेते हैं। जैसे गुच्छा आपने देखा होगा, जो हम यहाँ पे घर पे ऊन बनाते हैं तो कितने लॉन्ग वूल fibres होते हैं, तो उसको यहाँ पे करते हैं ट्विस्टेड कर देते हैं और गुच्छा बना लेते हैं Spinning करके। तो ये हमारा लास्ट स्टेप था। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।